हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ मसाला चिकन। मेरे तरीके से आप लोगों ने बहुत बार खाया होगा, बहुत तरीके से खाया होगा, तो इस तरीके से बना के ट्राई करना बहुत ही अमेजिंग और डिलीशियस लगती है और बेहतरीन तरीके से आप इसे बना सकते हैं बिल्कुल ही आसान तरीके से। तो जिसके लिए मैंने कुछ मसाले तैयार करके रखे हैं। देखिए प्याज मैंने ले लिया है, लहसुन भी ले लिया है और अदरक। तो चिकन मैंने ले लिया है एक किलो, जिसको मैंने धो के अच्छे तरीके से साफ़ करके पानी इसका निचोड़ के रख लिया है। प्याज मैंने लिया है 200 ग्राम, तीन से चार गांठ मैंने लहसुन लिए हैं और दो इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। तो देखिए पहले हम मसाला तैयार कर लेंगे, जिसके लिए मैंने दो चम्मच बड़ा साइज के चम्मच से जो नॉर्मली हम लोग खाना खाते हैं उससे मैंने दो चम्मच जीरा ले लिया है। सात से आठ मैंने सूखी मिर्च ले ली है और अदरक लहसुन तो मैंने आपको बता ही दिया है मैंने किस तरीके से यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स सूखे मिर्च आप इस तरीके से मसाले में डाल के यूज़ करें, बहुत ही इसका रिजल्ट अच्छा आता है, आपको लास्ट में पता चलेगा। तो देखिए कढ़ाई को मैंने गरम कर लिया है, इसमें मैं ले लेना है सरसों का तेल, वो भी सौ ग्राम। तो फ्रेंड्स तेल जो है वो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो तेल देखिए अच्छे तरीके से आपको पहले गरम कर लेना है, इसके बाद हम प्याज को डाल देंगे इसमें फ्राई करने के लिए। तो फ्रेंड्स प्याज को हम ब्राउन फ्राई कर लेंगे, फ्राई करके हमें निकालना नहीं है, अच्छे तरीके से हमें चलाते हुए इसे फ्राई कर लेना है ताकि चारों तरफ से बहुत ही अच्छे तरीके से पक सके। ये प्याज को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ब्राउन करके चलाते हुए फ्राई कर लेना है। गैस का फ्लेम हम धीमे लो वगैरह कुछ भी नहीं करेंगे, फुल फ्लेम पे ही हमें प्याज को फ्राई कर लेना है। तो देखिए जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक मैंने मसाला पीस के तैयार कर लिया है। अब हम इसे एक कटोरी में डाल लेंगे। तो थोड़ा सा पानी भी इसमें बचा हुआ है। तो देखिए कुछ गरम मसाले मैंने लिए हैं, जो दालचीनी है दो इंच का टुकड़ा मैंने लिया है और हरी इलायची। तो देखिए तब तक के लिए प्याज भी हमारा अच्छे तरीके से ब्राउन हो चुका है। यही स्टेज तक हमें प्याज को ब्राउन करना है। अब हम इसमें डाल देंगे पिसे हुए मसाले। तो उसके बाद हम कटोरियों को धोते हुए कुछ पानी भी इसमें हम डाल देंगे ताकि जो मसाला हम पकाएंगे इसमें लगे नहीं और मसाला जो है बहुत ही अच्छे तरीके से पक जाए। तो फ्रेंड्स आप मेरे तरीके से आप में से कौन-कौन इस तरीके से बना के चिकन खाए हैं हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं। किस किस तरीके से खाए हैं वो भी आप हमें बता सकते हैं। आखिर में हम डाल देंगे इसमें दो तेज़पत्ता, जिसको मैंने धो के साफ़ कर लिया है। हल्दी पाउडर हम इसमें डाल देंगे भर के दो चम्मच। तो फ्रेंड्स मिर्च, हल्दी, नमक आप जिस हिसाब से बनाते हो उसी हिसाब से आप यूज़ करें। तीन चम्मच मैं इसमें डाल दूंगी भर के नमक। तो फ्रेंड्स नमक और मिर्च की मात्रा आप अच्छे तरीके से डालें वरना ये फीका बन जाएगा। तो इस बातों का आपको ध्यान रखना है बनाते के टाइम। तो अच्छे तरीके से हम मसाले को मिक्स कर देंगे। हमें मसाले को मीडियम वगैरह नहीं करना है, फुल फ्लेम पे ही हम इसे चलाते हुए पका लेंगे।
आखिर में जो हमने बचा हुआ लहसुन रखा था, कुछ गांठ इस तरीके से हम इसमें डाल देंगे मसाले में। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आपने नहीं खाया होगा तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए चलाते हुए हमने इसे मिक्स कर लिया है। तो देखिए मसाला जो है अच्छे तरीके से पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे साफ़ किया हुआ जो हमने चिकन तैयार करके रखा है वो। तो फ्रेंड इस तरीके से आपको हाथों से उठा उठा के ही डालना है, इसका पानी आपको इसमें नहीं डालना है। तो चलिए सारा चिकन मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसको चलाते हुए अच्छे तरीके से ऊपर नीचे सारे मसाले में इसको मिक्स कर देंगे। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मिक्स कर लेना है ताकि जो मसाले में है वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से हम कलछी के मदद से अच्छे तरीके से इसे बारी बारी से चारों ओर से चलाते हुए हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए परफेक्टली हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे क्योंकि चिकन जो है खुद पानी छोड़ता है, इसी वजह से हमें इसे ढक के पकाना है। ढक के हम छोड़ देंगे कुछ देर तक पकने के लिए। उसके बाद हम इसे फिर से खोल के अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। तो देखिए मैंने एक बूंद भी पानी इसमें नहीं डाला है, कितना सारा पानी इसमें खुद से ही आ गया है। आप लोगों ने खाया होगा तो आप लोगों को पता ही होगा कि चिकन खुद ही पानी छोड़ती है। तो इस तरीके से हमें बीच बीच में चलाते हुए इसे पकाना है, नहीं तो मसाला जो है वो नीचे से चिपक जाएगा और चिकन जो है वो प्रॉपरली सही तरीके से नहीं पक पाएगा। इसीलिए हमको क्या करना होता है, बीच बीच में इसे चलाना होता है। तो फ्रेंड्स पानी वगैरह आप कुछ ना डालें। गैस का फ्लेम आपको इस दौरान मीडियम रखना है ताकि जो चीज चिकन है चारों ओर से बहुत ही अच्छे तरीके से गल जाए। तो दोबारा से हम इसको ढक देंगे। तो बीच बीच में मैंने चलाते हुए इसे पका लिया है। तो देखिए तेल जो है वो अलग हो गया है, मसाला एकदम परफेक्टली पक चुका है और चिकन में एकदम मिक्स हो गया है। जैसा कि हम लोग मसाला चिकन फ्राई चिकन बनाते हैं, सेम उस तरह का एकदम हो गया है। तो फ्रेंड्स मैं इसमें फ्राई नहीं करूँगी, इसको फ्राई चिकन नहीं बनाना, मैं ग्रेवी वाला बनाऊँगी। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि मैं आज मसाला चिकन बनाने वाली हूँ। तो इस तरीके से हमें कुछ देर तक खुले में ही दो से तीन मिनट इसी तरीके से चलाते हुए पका लेना है, हमें वापस से ढकना नहीं है। तो चिकन जो है परफेक्टली गल चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे गर्म पानी। तो फ्रेंड्स आपको ठंडा पानी इसमें नहीं डालना है, उबला हुआ पानी का ही आपको इस्तेमाल करना है। ग्रेवी जो है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, वो आपके हिसाब से आप इसमें पानी का इस्तेमाल करें। तो इस तरीके से मैं इतना ही ग्रेवी इसमें रखूँगी। आखिर में हम डाल देंगे गरम मसाला, जो मैंने आपको दिखाया था, दालचीनी और हरी इलायची। तो फ्रेंड्स चिकन में ज़्यादा खड़े मसाले डालने से उसका स्वाद अलग हो जाता है और इसमें टमाटर और दही का इस्तेमाल ना करें। तो इस तरीके से हम गरम मसाला डाल देंगे। डालने के बाद हमें कुछ देर तक पकाना है, लगभग एक मिनट ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे क्योंकि गरम मसाले का जो फ्लेवर है वो ज़्यादा पकाने से वो उड़ जाता है। तो इस तरीके से हम चलाते हुए पका लेंगे।
एक मिनट तक लगभग। उसके बाद हम इसको ढक के रख देंगे सेट होने के लिए। तो इस तरीके से हमें चारों तरफ से मिक्स कर लेना है। इस तरीके से अगर आप चिकन बनाते हो तो ये रोटी चावल राइस के साथ बहुत ही अमेजिंग लगती है। आप इसे जीरा राइस के साथ भी सर्व कर सकते हो या फिर आप पुलाव भी बना के उसके साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो देखिए परफेक्टली हमारा जो चिकन मसाला है वो बनके तैयार हो चुका है सर्व करने के लिए। तो मैं इसको सादा चावल के साथ सर्व करने वाली हूँ। आप लोग इस तरीके का चिकन किस तरीके से सर्व करना पसंद करोगे हमें कमेंट करके ज़रूर से बताना। आप ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हो वो भी आप हमें कमेंट करके शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने भी चिकन बहुत बार खाया होगा, किस तरीके से खाया है ये भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, तो आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो एक लाइक कीजिएगा और चैनल में नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। और सबसे अहम बात, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसे ही डिलीशियस सुपर टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। खुश रहे, मस्त रहे और अच्छे अच्छे रेसिपी बनाते रहे इजीली और खाते रहे। Thank you.